आप सब लोगों को हमारे YouTube channel knowledge दुनिया में स्वागत है। ये रहा एक और वीडियो जिसमें हम GK के 10 महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर के बारे में जानेंगे। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। ये रहा पहला सवाल, कारगिल युद्ध किस साल हुआ था? इसका ऑप्शन है ए उन्नीस सौ बयानवे, बी उन्नीस सौ छियानवे, सी उन्नीस सौ सत्तानवे या डी उन्नीस सौ निन्यानवे। इसका उत्तर है डी उन्नीस सौ निन्यानवे। तो कारगिल युद्ध साल उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था। ये रहा दूसरा सवाल, केवला देवी पक्षी राष्ट्रीय उद्यान भारत के कौन से राज्य में है? इसका ऑप्शन है A Gujarat, B Rajasthan, C Odisha या डी आंध्र प्रदेश। इसका उत्तर है बी राजस्थान। तो केवला देवी पक्षी राष्ट्रीय उद्यान भारत के राजस्थान राज्य में है। ये रहा तीसरा सवाल, अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? इसका ऑप्शन है ए विज्ञान, बी साहित्य, सी खेलकूद या डी अर्थशास्त्र। इसका उत्तर है सी खेलकूद। तो अर्जुन पुरस्कार खेलकूद क्षेत्र में दिया जाता है। ये रहा चौथा सवाल, grand old man of India किस प्रसिद्ध व्यक्ति को कहा जाता है? इसका ऑप्शन है A Mahatma Gandhi, B Subhash Chandra Bose, C Dadabhai Naoroji या डी नरेंद्र मोदी। इसका उत्तर है सी दादा भाई नारोजी। तो grand old man of India Dada Bhai Naoroji को कहा जाता है। ये रहा पांचवा सवाल, कोयला नगरी किस शहर को कहा जाता है? इसका ऑप्शन है A Bhubaneswar, B Indore, C Nagpur या डी धनबाद। इसका उत्तर है डी धनबाद। तो कोयला नगरी धनबाद शहर को कहा जाता है। आप लोगों का ऑनलाइन टेस्ट कैसा चल रहा है? अगर आपने अभी तक पांच में से पांच का सही जवाब दिए हो तो आपको कॉन्ग्रेचुलेशन, और अगर आपसे कोई गलती हो गई है तो फिर भी कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि आप बहुत कुछ नया चीज जान रहे हो। ये रहा छठा सवाल, चेन्नई बंदरगाह भारत के कौन से राज्य में है? इसका ऑप्शन है A Kerala, B Tamil Nadu, C Andhra Pradesh या डी ओडिशा। इसका उत्तर है बी तमिलनाडु। तो चेन्नई बंदरगाह भारत के तमिलनाडु राज्य में है। ये रहा सातवां सवाल, भारतीय स्टेट बैंक का स्थापना किस दिन हुआ था? इसका ऑप्शन है ए एक जुलाई उन्नीस सौ चौवन, बी एक जुलाई उन्नीस सौ पचपन, सी एक जुलाई उन्नीस सौ छप्पन या डी एक जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन।
इसका उत्तर है बी 1 जुलाई 1955। तो भारतीय स्टेट बैंक का स्थापना 1 जुलाई 1955 को हुआ था। ये रहा आठवां सवाल, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस यानी नेशनल कंज्यूमर डे हर साल किस दिन मनाया जाता है? इसका ऑप्शन है ए 15 जनवरी, बी 15 मार्च, सी 15 अप्रैल या डी 16 अप्रैल। इसका उत्तर है बी 15 मार्च। तो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस यानी नेशनल कंज्यूमर डे हर साल 15 मार्च को मनाया जाता है। ये रहा नौवां सवाल, उगांडा देश की राजधानी यानी कैपिटल का नाम क्या है? इसका ऑप्शन है A Nairobi, B Budapest, C Tehran या डी कंपाला। इसका उत्तर है डी कंपाला। तो उगांडा देश की राजधानी यानी कैपिटल का नाम है कंपाला। ये रहा दसवां सवाल और आखिरी सवाल इस ऑनलाइन टेस्ट का, मराठी भाषा किस राज्य का प्रमुख भाषा है? इसका ऑप्शन है A Goa, B Odisha, C Maharashtra या डी तमिलनाडु। इसका उत्तर है सी महाराष्ट्र। तो मराठी भाषा महाराष्ट्र राज्य का प्रमुख भाषा है। आप लोगों को ये ऑनलाइन टेस्ट कैसा लगा और आप ये 10 सवाल में से कितने का सही जवाब दिए हो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।